Hello students! How are you all? I hope fit and fine at home. Yes? Good! चली आज हम कक्षा चुरू करते हिम्दी की. ठीके? पिछली कक्षा में आपने पढ़ा था वर्ण माला. वर्ण माला में हमने स्वर और वेंजन दोनों का अध्यन किया था. स्वर कितने होते हैं संख्या में? ग्यारा. और वेंजन होते हैं टैटिस. अब स्वर हैं आ, आ, ई, ई, उ, री, ए, ए, ओ, आव. ये होते हैं ग्यारा स्वर. और इनकी होती हैं मात्राएं. तो आज हम प्रारंब करेंगे आ, छोटे आ की मात्रा से आ की पहचान क्या होती हैं. ठीके? अब वेंजनों में, हर वेंजन में आ का समावेश होता है. हर वेंजन में आ की ध्वनी आती है. ठीके? जैसे, देखो. बीना ध्वनी वाले क ऐसे होते हैं. इनके नीचे लगाता है हलन. क, ख, ग और ग, ये अपून है, ये अधूरे हैं, क्योंकि इसमें नीचे हलन्त लगा हुआ है. इसमें अभी आ की मात्रा का समावेश नहीं है. इसलिए सब के नीचे हलन्त लगा हुआ है. इसी प्रकार इधर भी देखो. च, च, ज, ज, य, सब के नीचे क्या है? हलन्त. ये भी अधूरे हैं, क्योंकि इसमें अभी आ की मात्रा का समावेश नहीं है. ठीके? जब आ की मात्रा का समावेश होता है, तो वो कैसे बन जाता है? ऐसे. क, जम आ, क. अब क के अंत में आपको आ की धोनी सुनाई देती है, क. ठीके? क, जम आ, क. इसी प्रकार. दूसरा है, क. अभी खा के नीचे हलन्त लगा है. जम आ होके क्या बन गया? क. क्या बन गया? क. खा में भी आकी धोनी आ रही है एक और धारन लेते हैं घा जमा अ ग ठीक है अब इसी प्रकार से हम शब्द भी बनाते हैं ठीक है अब देखो घा जमा अ जमर जमा अ कौन सा शब्द बना घर ठीक है एक और शब्द लेंगे फ जमा जमल जमा कौन सा शब्द बना हमारा फल कौन सा शब्द बना हमारा फल ठीक है अब एक छोटी सी गतिविदी आपके साथ खेलते हैं और अब जब ध्यान से पढ़ीगा इसमें क्या लिखा है और अनुमान लगाईए कि इसकी अंदर कौन सा शब्द हो सकता है ज जमा जमल जमा इसको आप रोज पीते हो अब इसको अनुमान लगाओ कौन सा शब्द हो सकता है कौन सा शब्द हो सकता है सोचे सोचे आपका अंसर यही है आपका उतर यही है जल कौन सा शब्द है जल ठीक है चले एक और शब्द लेते हैं इसमें लिखा है ना जमा जमा मा जमा जमक और जमा यह तीन वर्ण वाला शब्द है यह कौन सा शब्द है इसको रोज अब खाने में इस्तिमाल करते हैं सोच के बताएए यह शब्द कौन सा है देखें कौन सा है देखें सोची यह आप कौन सा शब्द है देखिए नमक कौन सा शब्द है? नमक तो आज की कक्षा में हमने क्या जाना? आज की कक्षा में हमने जाना आज की पहचान आज सारे व्यंजनों में पहले से ही सम्मिलित रहता है इसकी अलग से कोई मात्रा नहीं होती है ठीके? आज के लिए बस इतना ही